दोस्तों आप मेरे पीछे देख रहे हैं सोलर प्लेट हैं। अगर आपके घर में भी लाइट की प्रॉब्लम है या फिर आपके यहाँ पर लाइट कटौती है, लाइट कम आती है, तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कौन सी प्लेट कितने वाट की प्लेट लगाएं जो आपको ज़्यादा एनर्जी दे और सिंगल बैटरी में डबल बैटरी का बैकअप दे। तो दोस्तों उसके लिए आपको कौन सा इन्वर्टर लगाना है, कौन सी सोलर प्लेट लगानी है और किस तरह आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बने रहें इस वीडियो में लास्ट तक। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं सोलर पैनल के बारे में। सोलर पैनल आप यहाँ देख सकते हैं, यूटीएल का सोलर पैनल है ये। आपको मैं इसका मार्का दिखाता हूँ। यहाँ पर इसमें इसका मार्का है और इसके अलावा इसका बार कोड भी दिया गया है। और इसमें यहाँ पर छः सेल हैं, इस तरह छः सेल इस तरह हैं और इसके बारह सेल इस तरह हैं। तो इसके टोटल सेल होते हैं बहत्तर। आप देख सकते हैं प्लेट पे मैं आपको दिखाऊंगा, बहत्तर सेल हैं इसके, जिसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप इन्वर्टर लगाते हैं गामा प्लस और सिंगल बैटरी पर लगाते हैं बारह वोल्ट की पे, तो आपको ये तीन प्लेट लगानी होगी हज़ार वाट के आसपास, तो आपको इसमें सिंगल बैटरी में डबल बैटरी का बैकअप मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं यूटीएल का ये पैनल है। इसके अलावा आप यहाँ पर इसकी जो मार्किंग देख सकते हैं और इसके बार कोड भी मैं आपको दिखाऊंगा और इसके वाट वगैरह भी मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों ये चौबीस वोल्ट निकालता है और चौबीस में हमको ये पैरेलल में लगाना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप तीन सौ पच्चीस वाट है इसमें और बहत्तर पी है, यानी कि जो सेल हैं इसके बहत्तर हैं। और इसके अलावा इसका बार कोड यहाँ पे दिया हुआ है, मैन्युफैक्चरिंग डेट आपको दी हुई है, लगभग इसकी पच्चीस साल वारंटी आती है। और दोस्तों अब हम इसके बाद बात करेंगे इन्वर्टर की। और दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पे यूटीएल का गामा प्लस सोलर इन्वर्टर एक किलोवाट का इन्वर्टर है। और दोस्तों इसमें एक नई टेक्नोलॉजी है R M P P T, इसके बारे में मैं डिटेल से बताऊंगा। उससे पहले मैं इसके कुछ फंक्शन आपको बता देता हूं शॉर्टकट में। दोस्तों इसके अंदर एक मेमोरी सिस्टम होता है, जैसे आप इसकी वोल्टेज को सेट कर देते हैं, कितने वोल्ट पर इसकी मतलब बैटरी पावर मतलब फुल हो जाएगी तो ये कट ऑफ कर देगी, और कब यानी रिकनेक्ट होगी जब डिस्चार्ज होती है बैटरी, कितने वोल्ट से दोबारा रिकनेक्ट होगी। तो सारी मेमोरी इसके अंदर होती है, आपको इसको सेट करना होता है। उसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बनाया है, आप उसको देख सकते हैं, या फिर जब आप इसको परचेज करेंगे तो उसमें आपको एक यूजर मैनुअल मिलता है, उसके हिसाब से आप इनके वोल्टेज को कम ज़्यादा सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें स्मार्ट मोड और हाइब्रिड मोड और नॉर्मल मोड, ये तीन मोड आपको इसमें मिलते हैं। आपको जोन सा सेलेक्ट करना है उसके हिसाब से इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अब मैं आपको इसमें बताऊंगा R M P P T technology क्या होती है इसके बारे में। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पढ़ भी सकते हैं।
R M P P T का मतलब होता है rapid maximum power point technology. सूर्य की रोशनी के अनुसार सुबह से शाम तक सोलर पैनल की वोल्टेज कम ज़्यादा होती रहती है। हर समय सोलर पैनल की वोल्टेज के हिसाब से कौन सी आउटपुट वोल्टेज पर सबसे ज़्यादा पावर मिलेगी, यह लगातार देखते रहने और उसी के अनुरूप उसको बदलते रहने की ज़रूरत होती है। यही काम R M P P T technology बखूबी करती है। सुबह से शाम तक अगर ये ट्रिक अच्छे से काम करे तो तीस परसेंट तक ज़्यादा सोलर एनर्जी आपको मिल पाएगी। तो दोस्तों ये इसका खास फंक्शन मुझे बहुत अच्छा लगा। दोस्तों इसके बाद मैं बात करूंगा बैटरी की। तो यहाँ पर मैंने बैटरी ली है, एमरॉन की बैटरी यहाँ पर लगाई हुई है, आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप जब बैटरी खरीदें तो इसमें अलग अलग वारंटी आती है, जैसे अड़तालीस मंथ की, चौवन मंथ की और भी इससे कम ज़्यादा मंथ की आती है, जैसे छत्तीस महीने की। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपने हिसाब से जब मैं लिंक पर आप जाएंगे तो वहाँ अपने हिसाब से परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप यूटीएल की बैटरी भी परचेज कर सकते हैं, यूटीएल का इन्वर्टर और यूटीएल के ही पैनल, तो तीनों इन चीज़ों को भी आप परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों एमरॉन की बैटरी मैंने यहाँ पर ये लगाई हुई है, इसका मैं आपको बताता हूँ। मैंने अभी तक इसमें ढाई साल में एक लीटर पानी डाला है। इसमें पानी की ज़रूरत बहुत कम पड़ती है अगर आप इसको लाइट पे यूज नहीं करते हैं तो। और अगर आप अपने इन्वर्टर को लाइट से भी लगाते हैं, सोलर से भी लगाते हैं, तो बैटरी हो सकता है कम चले, लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैंने ढाई साल से इसको लगाया हुआ है और इसमें एक लीटर पानी मुश्किल से डला है, एक लीटर से पूरा डला भी नहीं, उसमें बच गया था। तो दोस्तों सोलर पर जब बैटरी लगती है तो उसकी लाइफ जस्ट डबल हो जाती है। तो दोस्तों आपको चाहिए कि आप सोलर पैनल लगाएं तो उसका वाट जो होता है सोलर पैनल का, जैसे डेढ़ सौ एच की बैटरी है तो उस पर कम से कम तीन सौ पच्चीस वाट की सोलर प्लेट ज़रूर लगाएं। तो दोस्तों ये ध्यान रखने वाली बात है। तो दोस्तों इसके बाद मैं आपको एक दिखाऊंगा, इसका जो अलग से कंट्रोलर लगाया हुआ है मैंने मोबाइल चार्जिंग के लिए। हालांकि हम उसमें लगा सकते थे लेकिन उसके बीस एम्पियर थे, इसलिए हम उसको लगा नहीं पाए। आप देख सकते हैं दोस्तों, जब मैंने डेढ़ सौ वाट की प्लेट लगा रखी थी उसके एम्पियर कम थे जब मैंने ये कंट्रोलर लगाया था, लेकिन अब हटा दिया। सिर्फ मैं इसको मोबाइल चार्जिंग के काम लेता हूँ। इसमें बैटरी के तार लगा रखे हैं, मैंने सोलर के तार नहीं लगाए हैं। तो दोस्तों इस तरह आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं।
इन्वर्टर की बैटरी चाहे तो एमरॉन की लगा सकते हैं या फिर यूटीएल की भी लगा सकते हैं। लिंक मैं सबके दे दूंगा, आपको जो परचेज करनी है वो कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों मैंने आपको बताया किस तरह आप यूटीएल बैटरी को लगा सकते हैं और इन्वर्टर को लगा सकते हैं और इसकी सोलर प्लेट को लगा सकते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पर एक प्लेट लगाई हुई है, डेढ़ सौ एच की बैटरी पे एक प्लेट भी काम कर जाएगी, लेकिन आपको ज़्यादा लोड लेना है सात सौ आठ सौ वाट का, तो इस पर आपको हज़ार वाट का पैनल लगाने पड़ेंगे, यानी कि तीन प्लेटें ऐसी लगानी पड़ेंगी।
और इसमें साइड में जो छोटी प्लेट दिख रही है डेढ़ सौ वाट की है, ये फ्री है फ़िलहाल, अभी इसमें मैंने लोड नहीं दे रखा है। आपको सिंगल बैटरी में डबल बैटरी का बैकअप लेना है तो हज़ार वाट की प्लेट लगा सकते हैं और बैकअप ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।